14 April के बाद देश भर में लॉकडाउन लागू रहेगा या हटेगा, इस पर केंद्र सरकार की ओर से कोई फैसला नहीं किया गया है। लेकिन कई राज्यों राज्य इस जारी रखने के पक्ष में हैं। अंग्रेजी अखबार इंडियन एक्सप्रेस ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि काम कम से कम सात राज्यों ने सोमवार को संकेत दिया है कि वह लॉकडाउन हटाए जाने की सूरत में भी अपने यहाँ पाबंदियों को जारी रख सकते हैं। वहीं तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने लॉकडाउन को बढ़ाने जाने की अनुशंसा की है। इन सात राज्यों में कोरोना वायरस के कुल एक तिहाई मामले हैं। भारत में अब तक चार हज़ार दो सौ इक्यासी मामले सामने आए हैं, जिनमें साढ़े तेरह सौ मामले इन राज्यों में हैं। ये सात राज्य हैं महाराष्ट्र, राजस्थान, uttar pradesh, असम, छत्तीसगढ़ और झारखंड। इकोनॉमिक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वायरस से उपजे संकट पर विचार विमर्श करने वाले बनी ग्यारह कमेटियों ने धीरे धीरे चरणबद्ध प्रक्रिया में लॉकडाउन को हटाने की सिफारिश की है। दैनिक भास्कर की खबर के मुताबिक लॉकडाउन ख़त्म करने का ड्राफ्ट तैयार किया गया है, लेकिन इसे अभी केंद्र सरकार की मजबूर मंजूरी नहीं मिली है। इस रिपोर्ट के मुताबिक प्रस्ताव में ट्रेनों को चलाने की मंजूरी दी जा सकती है, लेकिन जिस जिले में एक भी संक्रमित मरीज होगा वहां ट्रेन रुकेगी नहीं। प्रस्ताव में यह भी कहा गया है कि ट्रेन क्षमता से एक तिहाई कम टिकट बुक करेंगे और मिडल बर्थ बुक नहीं होगा। हालांकि खबर के मुताबिक यह केवल प्रस्ताव भर है, अभी सरकार ने इस पर कोई फैसला नहीं लिया है। अंग्रेजी अखबार टाइम्स ऑफ india के एक अखबार में एम्स के निर्देशक रणदीप गुलेरिया के हवाले से हवाले से कहा गया है कि कोरोना संक्रमण के कुछ मामले कम्युनिटी ट्रांसमिशन के लग रहे हैं। अखबार से एम्स के निर्देशक ने कहा है कि कुछ मामलों में कम्युनिटी ट्रांसमिशन के संकेत मिल रहे हैं, इसलिए हॉटस्पॉट बने इन इलाकों में कड़ी निगरानी किए जाने की ज़रूरत है, तभी उसे बड़े पैमाने पर फैलाने से रोकना संभव है होगा। इसी तरह की और खबरें सुनने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए।